गाइस, MCU की अपकमी Captain Marvel movie में हम फैंस को first time MCU की female superhero का origin दिखाया जाएगा अब usually जायतार origin story पर बेस होगी जैसे Iron Man, Doctor Strange, Captain America The First Avenger movie में Super heroes के उन origin को दिखाया गया है जब Marvel Comics में Super heroes को first time introduce किया गया था लेकिन साथ अब Captain Marvel के case में ऐसा कुछ नहीं है जो origin story अभी तक Carol Delvers की चलतुई आ रहे थी उसे अब Marvel Comics में totally chain कर दिया गया है जिससे most probably MCU की Captain Marvel movie में भी दिखाया जाएगा Hello guys, मैं Ankit and welcome back to the Super Talk और आज हम बात करने वाले हैं Captain Marvel की secret origin की जो most probably हमें MCU की Captain Marvel movie में भी देखने को मिल सकता है जिस बज़े से ये एक spoiler वीडियो है जिसमें आपको Captain Marvel movie की बहुत सी information सेयर करूँगा पर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं करा है और ऐसी super hero से लेटिट वीडियो और देखना चाहते हैं तो अभी subscribe बटन को दबा कर well icon को smash कर सकते हैं जिससे कि आपको हमारी वीडियो का notification सबसे पहले मिले यह 2016 में जब MCU की Captain Marvel movie की scriptor work किया जा रहा था तब Captain Marvel movie की screenplay writer Nicole Perlman ने कहा था कि यह मेरे लिए बहुत ही tough project है और हम इसमें सीधे ही Captain Marvel का comic book origin नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि comic में Green Lantern और Captain Marvel का origin काफी similar है जिसे movie में दिखाना बिल्कुल सही नहीं होगा इस statement के according Captain Marvel की screenplay writer ने यह hint दे दिया था कि कम से कम Captain Marvel movie में Carol Danvers के Captain Marvel तक बनने की journey comics से काफी different होगी तो guys इसी को लेकर पिछले one Captain Marvel की origin story का एक secret version Marvel comics में The Life of Captain Marvel run में reveal हुआ है जिसमें ये reveal किया गया है कि जिस विलास से Carol को अपनी powers मिली थी वो basically कुछ नहीं था Old origin story के according Leon Rock जब Carol Danvers को kidnap कर लेता है और उसका एक Creed device magnetron में experiment करने माला होता है तब बहाँ पर उस Creed device magnetron में एक बहुत बड़ा dangerous explosion होता है जिससे Carol Danvers को save करने के लिए Captain Marvel उसको cover कर लेते है अब इस explosion के बाद ही Carol Danvers को Marvel की तरह ही extreme power मिल जाती है जिसको लेकर ये बताया गया था कि जब explosion हुआ था तब Captain Marvel के जीने एक human body यानि Carol Danvers से combine हो गए थे जिससे Carol Danvers को extreme super power मिली बट new origin story के according ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था यहाँ explosion तो हुआ था पक Carol को powers भी मिली थी बट इस origin story में इस incident का ये explanation दिया गया है कि Creed device के explosion से Carol के अंदर जो Creed super power थी वो unlock हो गई थी जिस बज़े से वो इतनी powerful बनी इस origin story में basically ये बताय गया है कि केरोल सुरू से हाफ क्री थी वो कभी पूरी तरह से human थी ही नहीं इसकी वज़े ये थी कि केरोल की मदर क्री alien थी जो क्री protector army का हिस्सा थी केरोल की मदर को क्री planet पर बच्पन से ऐसी training मिली थी कि वो किसी भी other planet पर जाका sleeper agent बन सके तो training के वेसिस पर जब केरोल की मदर को अर्थ पर भेजा गया तो बहाँ उसे एक human से प्यार हो गया जैन उनकी marriage हुई और फिर केरोल डैनवर्स का वर्थ हुआ जिस बज़े से वो starting से ही हाफ क्री थी और उसके पार childhood से भई पावर थी जो एक normal क्री soldier में होती है यहनी कैरोल डैनवर्स का नाम भी क्री वर्ड के name कैरल पर वेस है जो उसकी true identity को सो करता है अब अगर Captain Marvel के first trailer को इसी origin story के according देखा जाये तो यह माना जा सकता है कि कैरोल डैनवर्स चैलूट से ही क्री वर्ड का हिस्सा थी वो अर्थ पर हाफ क्री है और क्री प्लैनेट पर आदी human है वो यहाँ खुद से ही fight कर रही है कि वो real में है क्या अब वो movie के end में अपने half part humanity को चुनेगी जहां वो अपनी family के साथ रही या फिर वो उस world को चुनेगी जहां real में उसे होना चाहिए था अब 1990 के बाद सही MCU में place होने वाले event में Captain Marvel अर्थ पर नहीं थी चो truly यह सोग कर रहा है कि Captain Marvel ने अपने human part को ना चुनकर अपने creep part को चुना है जिससे वो creep planet पर चली गई पर जैसे Captain Marvel और Nick Fury की bonding को first trailer में दिखाया गया है उसके कॉनी Captain Marvel ने अपनी super power के basis पर Nick Fury को यह promise दिया है कि जब भी अर्थ पर बहुत बड़ा खतरा आएगा तो वो अर्थ पर आएगी और उसे save करेगी तो कैस यह था Captain Marvel का secret origin तो इसी को लेकर आज का question of the day यह है कि आप इस origin को MCU की Captain Marvel मुई में देखना चाते हैं नहीं यह आप मुझे comment करके जरूब बताना यही नहीं अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो आपको पता है क्या करना है आप इस वीडियो को like कर सकते हैं share कर सकते हैं और comment करके बता सकते हैं आपको आज की वीडियो कैसी लगी इसके लावा अगर आप Facebook और Instagram पर active हैं तो बहाँ पर हम भी active हैं बहाँ पर आप हमें follow कर सकते हैं तो गाइस मैं अंकित मिलता हूं आप से नेक्स वीडियो में Thank you